नमस्कार न्यूज एचीन इंडिया आप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ शालेनी का पूर्ते बारी बड़ी खबर जो मिल रही है इंडी गडबंधन को लेकर शुरुआत उसी के साथ कर लेते हैं यह एहम खबर बीजेपी ने इंडी गडबंधन पर बड़ा हमला बोला है यह का है बीजेपी ने कि आज दिल्ली में हुई इंडी गडबंधन की बर्ट्वल मीटिंग के बाद यह साथ हो चुका है कि इंडी में तूटने की पहली आठ हो गई है BJP निताओं का ये साफ कहना है कि नितीश कुमार ने इंडी का सहीज़क ना बन कर इंडी की पोल खोल दिया है अब ममता और उधव का मीटिंग में शामिल ना होना ये साबित कर रहा है कि इंडी गडबंधन तूटने वाला है BJP निताओं ने अपने बयानों से सीधा सीधा हमला इंडी गडबंधन पर किया है देखें ऐसे आलात में सवाल ये उच्छा है कि आखर इंडी गडबंधन में ऐसा कौन सा पेच फसा है जोसकी बज़े से सीटों का बटवारा नहीं हो पा रहा है क्या यह आरोप सही हो सकता है कि कौंग्रेस जानबूच कर इंडी को कमजोर कर रही है ताकि दोजार चौबीस के लोगतबा चुनाव में कौंग्रेस मोदी के खिलाप एक लौता चेहरा बन पाए घमंड या गडबंधन का जान घमंड और आंकार सिर्चड के बोल रहा है इंडी गडबंधन के तूटने का पहला की लग गया है इंडी गडबंधन जरूरी नहीं मजबूरी है तेरा जनवरी को दो घंटे तक चली इंडी गडबंधन की बैठट में यही तै नहीं हो पाया है कि गडबंधन में शामिल 28 पार्टियां किस राज्ज में कितनी सीटों पर लोग सभा का चुनाव लड़ेंगे हैरानी की बात तो यह है कि मौजूदा हालात और इंडी गडबंधन की मीटिंग में शामिल हुए नेताओं के हाव भाव देखकर ऐसा लग रहा है कि जैसे इंडी गडबंधन में शामिल 28 सियासी पार्टियों के लिए गडबंधन जरूरी नहीं मजबूरी बनता जा रहा है ममता बेनर्ची ने आखरी मौके पर इंडी गडबंधन को ऐसा जटका दिया है कि यही समझ में नहीं आ रहा है कि ममता इंडी को मजबूत करना चाती है या फिर दलदल में धकेलना चाती है घमंडिया गडबंधन में ममता का खेला इंडी गडबंधन की पाचवी बैठक में जो कुछ दिखा उससे साफ है कि बैठक गडबंधन की जरूरत नहीं बलकि मजबूरी है ममता इंडी गडबंधन की वर्चुवल मीटिंग में 28 में से 14 दलों के शामिल होने का दावास सोबसे किया जा रहा था लेकिन आखिरी मौके पर TMC ने अलान कर दिया कि ममता इनरजी मीटिंग में शामिल नहीं हो पाएंगी यानि ममता इनरजी के पास आज इतना भी टाइम नहीं था कि वो इंडी गडबंधन की वर्चुवल मीटिंग में शामिल हो पाएं सूत्रों के मुताबिक इस वक्त इंडी में शामिल कई सियासी पार्टियां नाराज होने का एक मौका तलाश रही है जिसमें ममता बेनरजी की पार्टी टीमसी भी शामिल है मैंने कहा मीटिन चल रही है कि मैंने का आट-पार्एंस घहएक को मुक्ता नहीं करेगा ब context Part A ने चार्टीमस तो यह वर्चभ मीटिंग करेगा रसम अधाहिगी करेगा 2024 में होने वाले लोकसभाचुनाव को लेकर बीजेपी ने अभी सेही देश भर में महाल बनाना शुरू कर दिया है तो वहीं दूसरी ओर इंडी गडबंधन में न तो महाल है और नहीं जोस आज दो घंटे हुई इंडी गडबंधन की बैठक में सीट बटवारे की चर्चा तो नहीं ही हुई इसमें चर्चा सिर्फ राहूल गांधी के यात्रा को लेकर हुई ऐसे में साफ तोर पर समझा जा सकता है कि इंडी गडबंधन का आगे भविष्य कैसा होगा इंडी की वर्चुल मीटिंग में कई फैसले ऐसे हुए हैं जो साबित करते हैं कि इंडी में शामिल सियासी धल अपने पत्ते अभी नहीं खोल रहे हैं कुछ पार्टियां 14 जन्वरी से शुरू हो रही राहुल की भारत निया यात्रा का जनता पर असर देखना चाती है यानि अभी इंडी में सीट मटमारे को लेकर ध्रम के स्थिती है शायद यही वज़य है कि बिहार के मुख्यमंत्रे नितीश कुमार ने अजानक आज इंडी गडवन्धन का संयोजक बनने से साफ इनकार कर दिया डियमके केम स्टालिन ने नितीश को इंडी का संयोजक बनाए जाने का प्रस्ताव रखा था जिसे नितीश ने खारिश कर दिया अज पूरा देश आकरसर का किंद है हमारे नेता पर यह उमीद और विश्वास के साफ यह आपका यह जंडा हो सकता है हमारा नेता का एक ही जंडा है भाज पहटाओ देश बचाओ हलाकि इंडी गड़ बंधन में कॉंग्रेस अध्यक्ष घरगे को अध्यक्ष बनाने पर सहमती बन गई है आज की तारीख में अगर हम देखें तो बंगा बिहार, महराश और यूपी के इंडी नेता सीट मटवारे को लेकर कॉंग्रेस के हालिया रोख और सियासत पर सवाल उठाने लगे है हम आपको समझाते हैं कि आखिर इंडी में गदर मचने के क्या कारण बताय जा रहे है सूत्रों के हवाले से जो खबरे सामने आ रही है उसके मुताबिब इंडी गडबंदन में शामिल ममता बेनरट जी नितीश कुमार उदव ठाकरे अखलेश यादव राहूल गांदी है तमाम चैरे आपको दिखाई दे रहे हैं अब इन सब के बीच इंडी सियासी शक्ति को हथियाने की ओड मची हुई है और इसी वज़े से इंडी गडबंदन में मुफ फुलाने की भी होड मच गई है बस अब इसी को देखकर ऐसा लग रहा है कि इंडी से ना हो पाएगा सबसे पहले ममता बेनरट जी के हम बात कर लेते हैं जो कि दिल्ली में दो घंटे तक चली इंडी की वर्ट्वल मीटिंग में शामिल ही नहीं हुई अब दावा इसमें ये किया गया कि दरसल ममता बेनरट जी सीट शेरिंग को लेकर के कॉंगरस से खफा है वो जादा सीट अपने पास रखना चाहती है कॉंगरस को जादा तवज्जु वो देने रही है पश्चिम बंगाल के अंदर अब बात नितीश कुमार की कर लेते हैं उनके बारे में दावा ये किया जा रहा था कि इंडी का सहयोजक वो पहले बनना चाहते थे उनके नाम का प्रस्ताव दिया नहीं जा रहा था फिर यहीं का जा रहा था नाराज हो गया नितीश कुमार लेकिन अब जब बैठक हुई तो वह वहां सहयोजक नहीं बनेंगे ऐसा उन्होंने अपनी मंचा जाहिर कर दी और इसके पीछे जो वजह बताए गई वो यह कि द उदव ठाकरे का अब जिकरेस के बाद इंडी की मीटिक में आज उदव ठाकरे का चैरा भी दिखाई नहीं दिया और उनके ना पहुंचने की पीछे की जो वजह बताए गई वो यह कि उदव ठाकरे के पास टाइम ही नहीं है अब यह ज़रा चौकाने वाला था माराष्ट में कॉंग्रेस को जाधर सीट देना नहीं चाहते हैं उदव ठाकरे और ये भी एक वज़ा बताएगे कि आज वो जो वर्ट्वल बैटे थी उसमें शामिल ही नहीं हुए 80 लोग सबा सीटों माले उत्तर प्रदेश की भी अब बात कर लेते हैं जहां अखिलेश यादव हैं अब वो भी अपने आपको सर्वो परी समझ रहा हैं समाजवादी पार्टी के मुखिया हैं और सबसे बड़ा संकट उत्तर प्रदेश के अंदर यही अखिलेश यादव ह कॉंगरेस को कम सीट यह देना चाहते हैं तो अभी तक का कहीं पूरा समिकरन मैंने आपको समझाया हैं उसमें यही है कि हार पार्टी का नेता कॉंगरेस को कम आक रहा है और अपने पास सीट जार लढ़ना रखना चाहरा है और बड़ी बात यह भी है कि एसपी के कई ऐसे नेता हैं जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर अपने दम पर ही चुनाव लड़ना चाहते या कॉंग्रेस के गड़बंदन वो देखना ही नहीं चाहते हैं और वहीं अगर बात कॉंग्रेस की कर ली जाए राहूल गांधी अब समय राहूल गांधी के पास भी नहीं है क्योंकि जो गड़बंदा ने इससे जादा भारत न्याय यात्रा को वो जरूरी मान रहे हैं 14 जनवरी से मरिपुर से उनकी भारत न्याय यात्रा शुरू हो रही है अब बस उसी के तैयारी में राहूल गांधी भी लग गए हैं बड़ी बात यह है कि कॉंग्रेस का भी एक बड़ा त इनका नेता है कोई ना नीती है और नियत में खोट तो पहले दिन से ही नजर आता था और मैं फिर कहता हूं ये घमंडिया गटबंदन ये कहीं का नहीं हो सकता अबी तक इंडिय गड़बंदन में ना सजोजक का नाम तैह हुआ है और ना ही पीएम उमिद्वार का नाम और चेहरा सामने आया है लोग सभा चुनाव में कुछी महीनों का वक्त बचा है और बीजेपी का सामना करने का इंडी गडबंधन का दावा हवा हवाई होता नजर आ रहा है कॉंग्रेस, मध्यप्रदेश, राजस्थान और गुजरात जैसे कई राज्यों में बड़े भाई की भूमिका में रहना चाती है लेकिन महराश्र और पश्यम बंगाल जैसे राज्यों में सयोगी दलों से तालमेल बनता नहीं दिख रहा है उत्तर प्रदेश और बिहार में भी सीट शेरिंग का फामूला आसानी से सुलचता नजर नहीं आ रहा इंडी गडवंदन में मचे गदर पर बीजेपी की पूरी नजर है गडवंदन में शामिल नीतिश कुमार, उदव ठाकरे, अकलिश यादव और ममता बनर जी ने अपने पूरे पत्ते अभी तक नहीं खोले है और हैरानी की बात यह है कि गडवंदन में शामिल जितने भी नेता है उनमें समझाने वाले कम है, रूटने वाले ज्यादा है पर फैसला लेने से इंडी के नेता हिचक रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि अगर फैसला लिया तो कहीं इंडी गडवंदन तूट ना जाए इसलिए जिस तरह की तूट फूट बिहार, बंगाल, महराश्ट और यूपी में दिखने लगी है, वो संकेत जरा भी ठीक नहीं है अगर सीरियस था तो पहले क्यों नहीं दिया, इंडी कट बंधन के तूटने का पहला की लग गया दरसल तीन विधान सभा चुनाओं में कॉंग्रेस की हार से इंडी कट बंधन के दलों को जोरदार जटका लगा है यही वज़ा है कि अब इंडी कट बंधन के दल कॉंग्रेस से ज़्यादा सीटे अपने लिए मांग रहे हैं इसलिए बंगाल बिहार महराज और यूपी में सीटों पर पेंच फस्ता जा रहा है इधर कॉंग्रेस की अलायंस कमेटी की रिपोर्ट के हवाले से दाबा किया जा रहा है कि अपने कमजोर संगठन के बावजूद भी कई राज्यों में कॉंग्रेस जादा सीटों पर चुनाव लड़ना चाती है सूत्रों का कहना है कि उत्तर प्रदेश की असी लोग सभा सीटों में से 15 से 20 पर चुनाव लड़ना चाती है इसके अलाबा कॉंग्रेस महराश्व की 48 सीटों में से 16 से 20 सीटें बिहार की 40 सीटों में से 4 से 8 सीटें और पश्य मंगाल की 42 में से 6 से 10 सीटें चाती है सिकोडने लगी हैं इंडी में तेवर दिखाने की होर सी मच गई है अब देखना होगा कि इंडी गट बंधन आने वाले दिनों में बीजे पी को टकर देने के लिए अपने तरकश से कौन से सियासी बान चलाता है